नमस्कार, मैं सुलक्षना पांड़े 99 जय विज्ञान समूं से, आज मैं आप सभी को प्वांटम दोस से परिशय कराना चाहती हैं, जो की साइस की आधार पर अपने रंगों को बदलते हैं, प्राकृती और हमारे आर्स पास के रंग हमारे जीवन को सुन्दर बनाते हैं, हम सभी जानते हैं कि यह और हम वातावरण में प्रकाश द्वारा बनाये जाते हैं, अब प्रयोक शाला में इंद्र धमुष के गठन की कल्पना करें। ऐसे इंद्र धनुष से अनुसन धान कारे के द्वारान छोटी वस्तुओं को देखने में सहयता मिल सकती हैं। इन सभी वातों को ध्यान में रखते, मैंने मेरे PhD सोधकारे में अलग-अलग रंगों का निर्मार इन नैनो कडों का इस्तमाल करके किया। हमारी प्रड़ोप साला नैनो कडों का अवियोग कर दें, इन रंगों को संसलेशित करने का प्रयास कर दें। इन नैनो करणों को प्वांटम डोट्स कहते हैं। Quantum dots की सुन्दरता यह है कि वो कड़ के आकार पर अलग-अलग कलर के स्पेक्ट्रम को दर्शाते हैं। उदारन के तौर पर दो नैनोमीटर के Quantum dots का रंग ब्लू उदसर्जित होता है और आट नैनोमीटर Quantum dots का रंग लाल उदसर्जित होता है जिसको हम UV प्रकाश में देख सकते हैं। इसलिए इन Quantum dots का उपियो एक सांथ कई वस्तुओं को देखने में किया जा सकता है। यह अपने आकार के आधार पर रंगों को व्यापक spectrum dots surgeon कर सकते हैं। वे एक bright और स्थिर रंग को उपियोग को शिकाओं और सेल्स को देखने के लिए इमेजिंग के लिए इस्तमाल किया है। बायो इमेजिंग के यह तकने किपायती और उपियोग में सरल हो सकती है। अच्वा यह बेहतर चिकित्सा विज्ञान और निदान को विक्सित करने में भी सहायप होगी। धन्यावात। अच्वा यह बेखने के लिए बेखने के लिए गलना और पहुष्णे और निदी करने के लिएकित्सा विक्सित्सा विक्सित्से है।